om shanti. सुनते हैं आज 23 अगस्त 2024 की साकार मुरली। मीठे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, दुख हरता सुख करता बाप को याद करो तो तुम्हारे सब दुख दूर हो जाएंगे, अंत मते सो गति हो जाएगी। क्या कहते बाबा? बाबा कौन है हमारे? दुख हरता सुख करता। अगर हम बाबा को याद करेंगे तो बाबा की याद से हमारे विकर्मों का खाता समाप्त हो जाएगा, तो दुख की अनुभूति नहीं होगी। तो बाबा कहते आप बच्चों के सब दुख दूर हो जाएंगे और अंत मते सुगति श्रेष्ठ हो जाएगी। आज की मुरली से प्रश्न है, बाप ने तुम बच्चों को चलते फिरते याद में रहने का डायरेक्शन क्यों दिया है? बाप ने तुम बच्चों को चलते फिरते याद में रहने का डायरेक्शन क्यों दिया है? बाबा ने उत्तर दिया, पहला पॉइंट, क्योंकि याद से ही जन्म जन्मांतर के पापों का बोझा उतरेगा, याद से ही आत्मा सतोप्रधान बनेगी, ये दूसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट, अभी से याद में रहने का अभ्यास होगा तो अंत समय में एक बाप की याद में रह सकेंगे। अंत के लिए ही गायन है, अंतकाल जो स्त्री सिमरे। चौथा पॉइंट, बाप को याद करने से 21 जन्मों का सुख सामने आ जाता है। बाप जैसी मीठी चीज दुनिया में कोई नहीं, इसलिए बाप का डायरेक्शन है, बच्चे चलते फिरते मुझे ही याद करो। तो बाबा ने चलते फिरते याद में रहने का डायरेक्शन क्यों दिया है ना? क्योंकि इससे कितनी सारी प्राप्तियां हैं, है ना। बोझ भी पापों का इसी से उतरेगा, आत्मा सतोप्रधान भी इसी से बनेगी और अंतकाल में अंतमते सुगति भी हमारी श्रेष्ठ हो जाएगी और बाबा की याद से ही 21 जन्मों का सुख भी मिलेगा। तो इसलिए बाबा ने हमें याद में रहने का डायरेक्शन दिया है। ओम शांति। बाबा पूछते किसकी याद में बैठे हो? यह है प्यारे ते प्यारा संबंध एक के साथ, जो सबको दुखों से छुड़ाने वाला है। बाप बच्चों को देखते हैं तो सब पाप कटते जाते हैं, आत्मा सतोप्रधान तरफ जा रही है। दुख तो अथाह है ना, गाते भी हैं दुख हरता सुख करता, है ना। बाबा का एक कर्तव्यवाचक नाम क्या है? बाबा कौन है? दुख हरता सुख करता, दुख हरने वाले और सुख देने वाले, है ना। बाबा कभी दुख नहीं देते। भक्ति मार्ग में आत्माएं भगवान को ही दोष देती रहती हैं, है ना, अपने दुख के लिए। पर बाबा हमें कभी भी दुख नहीं देते, वो तो सुख देते हैं। अब बाप तुमको सच सच सब दुखों से छुड़ाने आए हैं। स्वर्ग में दुख का नाम निशान नहीं होता, है ना। बाबा तो हमारे लिए ऐसी दुनिया ही बना देते हैं जिसमें दुख का नामो निशान नहीं है।
ऐसे बाप को याद करना बहुत ज़रूरी है। बाप का बच्चों के प्रति प्यार होता है ना, यह तो तुम जानते हो बाप का किन किन बच्चों पर प्यार है। बच्चों को समझाया है, अपने को आत्मा समझो, देह नहीं समझो। जो अच्छे रतन हैं वह बाप को चलते फिरते याद करते हैं। यह भी क्यों कहते हैं? क्योंकि तुम्हारा जन्म जन्मांतर से पापों का घड़ा भरा पड़ा है, तो इस याद की यात्रा से ही तुम पाप आत्मा से पुण्य आत्मा बन जाएंगे। यह भी तुम बच्चे जानते हो कि यह पुराना तन है, दुख आत्मा को ही मिलता है। शरीर को चोट लगने से आत्मा को दुख फील होता है। आत्मा कहती मैं रोगी हूँ, दुखी हूँ। यह है दुख की दुनिया, कहाँ भी जाओ दुख ही दुख है। सुखधाम में तो दुख हो ना सके। दुख का नाम लिया तो गोया तुम दुखधाम में हो। सुखधाम में तो जरा भी दुख नहीं है, है ना। जरा भी दुख है तो इसका मतलब वो सुखधाम नहीं है। सुखधाम का मतलब यह है जहाँ सुख ही सुख है। समय भी बाकी थोड़ा है, इसमें पुरुषार्थ करना है बाप को याद करने का, है ना। बस थोड़ा समय बचा है, हम आत्माएं कहाँ चली जाएंगी? सुखधाम में। बाबा कहते जितना याद करते रहेंगे उतना सतो प्रधान बनते जाएंगे। पुरुषार्थ करके अवस्था ऐसी जमानी है जो तुमको पिछाड़ी में सिवाय एक बाप के कुछ याद ना आए। एक गीत भी है ना, अंतकाल जो स्त्री सिमरे, यह अंतकाल है ना। पुरानी दुनिया दुखधाम का अंत है। अभी तुम सुखधाम चलने का पुरुषार्थ करते हो। तुम शूद्र से ब्राह्मण बने हो, यह तो याद रहना चाहिए ना। शूद्र को दुख और हम दुख से निकल फिर अब चोटी पर चढ़ रहे हैं। तो एक बाप को याद करना है। बाबा हमारा मोस्ट बिलवेड बाप है, सबसे प्यारा। उनसे मीठी चीज कौन सी होती है? है कोई संसार में बाबा से मीठी चीज? हो ही नहीं सकती। बाबा कहते आत्मा उस परमपिता परमात्मा को ही याद करती है ना। सब आत्माओं का बाप है, उनसे मीठी इस दुनिया में कोई चीज हो ना सके, है ना। बाबा इतना मीठा है कि बाबा को याद करने से ही मन महक जाता है, मन में मिठास आ जाती है। तो बाबा कहते इतने सब ढेर बच्चे हैं, कितने में याद आते होंगे? सेकंड में। अच्छा, सारे सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है वह भी तुम बच्चों को बुद्धि में अर्थ सहित है। जैसे कोई ड्रामा देखकर आते हैं, कोई पूछेंगे ड्रामा याद है? हाँ कहने से ही सारा बुद्धि में आ जाता है, शुरू से लेके अंत तक। बाकी वह वर्णन करके सुनाने में तो समय लगेगा। बाबा बेहद का बाबा है, उसको याद करने से ही इक्कीस जन्मों का सुख सामने आ जाता है। बाप से यह वर्षा मिलता है, सेकंड में बच्चों को बाप का वर्षा सामने आ जाता है। बच्चा पैदा हुआ, बाप जान जाते हैं बारिश ने जन्म लिया है।
सारी मिल्कियत याद आ जाएगी। तुम भी अकेले अलग अलग बच्चे हो अलग अलग वर्षा मिलता है ना? अलग अलग याद करते हो। हम बेहद बाप के वारिस हैं। कौन है हम? बेहद बाप के वारिस। सतयुग में तो एक ही बच्चा होता है, वह सारी मिल्कियत का वारिस ठहरा। बच्चों को बाप मिला और विश्व का मालिक बना सेकंड में। देरी नहीं लगती। बाप कहते हैं, तुम अपने को आत्मा समझो, फीमेल मत समझो। क्या कहते बाबा? मेल फीमेल की फीलिंग में मत जाओ, है ना? अपने को क्या समझना है? मैं एक आत्मा हूँ। आत्मा तो बच्चा है ना? बाबा कहते हैं, हमें सब बच्चे याद पड़ते हैं। आत्माएँ सब भाई भाई हैं। जो भी सब धर्म वाले आते हैं, वह कहते हैं, सब धर्म वाले भाई भाई हैं, परंतु समझते नहीं हैं, है ना कि कैसे भाई भाई हैं। देह के आधार पे तो भाई भाई हो नहीं सकते, पर आत्मिक रूप से हम सब एक ही पिता के बच्चे हैं, इसलिए भाई भाई हैं। अभी तुम समझते हो कि हम बाबा के मोस्ट बिलवेड बच्चे हैं। बाप से पूरा बेहद का वर्षा ज़रूर मिलेगा। कैसे लेंगे? वह भी तुम बच्चों को सेकंड में याद आ जाता है। हम सतो प्रधान थे, फिर तमो प्रधान बने, अब फिर सतो प्रधान बनना है। तुम जानते हो बाबा से हमको स्वर्ग के सुखों का वर्षा लेना है। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो। देह तो विनाशी है, आत्मा ही शरीर छोड़कर चली जाती है, फिर जाकर दूसरा नया शरीर गर्भ में लेती है। पुतला जब तैयार होता है तब आत्मा उसमें प्रवेश करती है, परंतु वह तो है रावण के वश, विकारों के वश जेल में जाते हैं। वहाँ तो रावण होता ही नहीं, दुख की बात ही नहीं है ना। बाबा कहते हैं यहाँ कलयुग में अर्थात दुखधाम में कभी भी शरीर छोड़ेंगे तो दुख ही भोगना पड़ेगा, है ना, क्योंकि यह है ही पतित दुनिया। बाबा कहते जब बूढ़े होते हैं तब मालूम पड़ता है अभी यह शरीर छोड़ हम दूसरे शरीर में जाकर प्रवेश करेंगे। वहाँ तो डर की कोई बात नहीं रहती है, यहाँ तो कितना डरते हैं, वहाँ निडर होते हैं। बाप तुम बच्चों को अपार सुखों में ले जाते हैं, है ना। यहाँ तो हर चीज़ का डर है, मौत का सबसे बड़ा डर आत्माओं को सताता है, पर सतयुग में वो डर भी नहीं होता। तो बाबा कहते सतयुग में अपार सुख है, बाप तुम बच्चों को अपार सुखों में ले जाते हैं। सतयुग में अपार सुख है, कलयुग में अपार दुख है, इसलिए इसे कहते ही हैं दुखधाम। बाप तो कोई तकलीफ नहीं देते हैं। फलग्रस्त व्यवहार में रहो, बच्चों को संभालो, सिर्फ बाप को याद करो। क्या कहते बाबा, है ना, भल गृहस्थ में रहो, अपने बाल बच्चों को संभालो, धंधा धोरी करो, सिर्फ बाबा को याद करो। गुरु गोसाई सबको छोड़ो, है ना, बुद्धि से आप सबको भूलना है, है ना। एक सतगुरु मिला, सच्चा रास्ता दिखाने वाला, फिर देहधारियों की क्या जरूरत। बाबा कहते हैं मैं तो सब गुरुओं से बड़ा हूं ना, वह सब मेरी रचना है, है ना। दुनिया में जितने भी गुरु हैं वो भी किसको याद करते हैं? बाबा को।
सिवाय मेरे और कोई को पतित पावन नहीं कहेंगे, है ना। कोई कितने बड़े से बड़ा गुरु है, पर कोई आत्माओं को पतित से पावन नहीं बना सकता। पतित से पावन सिर्फ और सिर्फ एक बाबा ही बना सकते हैं। क्या ब्रह्मा विष्णु शंकर को पतित पावन कहेंगे? पूछ रहे हैं बाबा। नहीं, देवताओं को भी नहीं कह सकते सिवाय मेरे। अभी तुम बच्चे गंगा को पतित पावनी कहेंगे? बाबा पूछ रहे हैं। यह पानी की नदियां तो सदैव बहती हैं, है ना, उनसे शरीर साफ हो सकता है पर आत्मा पावन नहीं बन सकती। नदियों के पानी का महत्व होता है क्योंकि वो हमारे जीवन यापन के लिए जरूरी है, चाहे फिर वो गंगा नदी हो या कोई और नदी, क्योंकि नदियां जल का एक बहुत बड़ा स्रोत है। तो बाबा क्या कहते हैं, है ना, नदियां तो सदैव बहती रहती हैं, गंगा ब्रह्मपुत्रा आदि भी तो चली आती हैं, इनमें तो स्नान करते ही रहते हैं। बरसात पड़ती है तो फ्लड आ जाती है, यह भी दुख हुआ ना, है ना। बाबा कहते हैं नदियां भी दुख देती हैं जब बरसात होती है, बाढ़ आ जाती है तो, है ना। तो नदियां पतित पावनी नहीं है, पर ज्ञान नदियां पतित पावनी है, है ना। बाबा की बच्चियां जो हमें ईश्वरीय ज्ञान दे के पावन बनाती हैं, है ना, जो हमारी निमित्त दीदियां हैं, उनको हम जरूर पतित पावनी बोलेंगे, है ना। तो ज्ञान नदियों की बात है, ये पानी की नदियों की बात नहीं है। तो बाबा क्या कहते हैं, यह भी दुख हुआ ना, बरसात पड़ती है तो फ्लड आ जाता है, अथाह दुख है। बाढ़ में देखो कितने मनुष्य मर गए। सतयुग में दुख की बात नहीं, जानवरों को भी दुख नहीं होता है, उनकी भी अकाली मृत्यु नहीं होती, है ना। कितनी सुंदर दुनिया, जानवरों को भी कोई कष्ट नहीं है। यह ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है। भक्ति में गाते हैं बाबा आप जब आएंगे तब हम आपके ही बनेंगे। आते तो है ना, दुखधाम के अंत और सुखधाम के आदि के बीच में ही आएंगे, परंतु यह किसको पता नहीं है। सृष्टि की आयु कितनी होती है यह भी नहीं जानते। बाप कितना सहज बतलाते हैं। आगे तुम जानते थे क्या कि सृष्टि चक्र की आयु 5000 वर्ष है? पूछ रहे हैं बाबा। वह तो लाखों वर्ष कह देते हैं, है ना। दुनिया में लाखों वर्ष, है ना, सृष्टि चक्र को मानकर बैठे हुए हैं सभी। अभी बाप ने समझाया है 1250 वर्ष का हर युग होता है। स्वास्थ्य का में पूरे 4 भाग होते दिखाते हैं, जरा भी फर्क नहीं होता है ना, चारों युग बराबर होते हैं। पर भक्ति मार्ग में जो युग दिखाए गए हैं, है ना, वो एक दूसरे से डिफरेंट हैं, उनकी एज अलग-अलग है। तो बाबा कहते फर्क कैसे हो सकता है, है ना। स्वास्थ्य का ही तो सृष्टि चक्र का सिंबल है। विवेक भी कहता है एक्यूरेट हिसाब होना चाहिए। पुरी में भी चावल का हंडा चढ़ाते हैं तो पूरे 4 हिस्से आप ही हो जाते हैं, ऐसी युक्ति बनाई हुई है। वहाँ चावल बहुत खाते हैं, जगन्नाथ कहो व श्रीनाथ कहो, बात एक ही है।
दोनों ही काले दिखाते हैं। श्रीनाथ के मंदिर में घी के भंडार होते हैं, सब घी की तली हुई अच्छी अच्छी चीजें मिलती हैं। बाहर में दुकान लग जाते हैं, कितना भोग लगता होगा, सब यात्री जाकर दुकानदारों से लेते हैं। और जगन्नाथ में फिर चावल ही चावल होते हैं। वह जगतनाथ और वह श्रीनाथ सुखधाम और दुखधाम को दिखाते हैं, है ना। बाबा कहते हैं दोनों अलग-अलग समय के सूचक हैं, है ना। जगन्नाथ का मंदिर है ना द्वापर और कलयुग का सूचक है, और श्रीनाथ का मंदिर सत्युग और त्रेता का सूचक है, है ना। क्योंकि श्रीनाथ अर्थात सुखधाम और जगन्नाथ अर्थात दुखधाम। श्रीनाथ सुखधाम का था, वह दुखधाम का। काले तो इस समय बन गए हैं कामचिता पर चढ़कर। जगन्नाथ को सिर्फ चावल का भोग लगाते हैं, इनको गरीब उनको साहूकार दिखाते हैं। ज्ञान का सागर एक ही बाप है ना। भक्ति को कहा जाता है अज्ञान। भक्ति को बाबा ने क्या कहा? अज्ञान। तो भक्ति में चाहे हम कुछ भी पढ़ लें, कितने भी वेद उपवेद आरण्यक उपनिषद ब्राह्मण संहिताएं कुछ भी पढ़ लें रट लें, पर बाबा क्या कहते है ना, वो अज्ञानता ही है। भगवान उवाच है ये। भगवान संगम युग पर ब्रह्मा बाबा के तन में प्रवेश करके है ना जो ईश्वरीय ज्ञान देते हैं, बस वही सिर्फ ज्ञान है जिसे हम मुरली कहते हैं, जो अभी हम सुन रहे हैं, है ना। बाकी सब इसके अलावा जो कुछ है वो अज्ञानता है। तो बाबा क्या कहते हैं? ज्ञान का सागर एक ही बाप है, भक्ति को कहा जाता है अज्ञान। उनसे कुछ मिलता नहीं, वहाँ सिर्फ गुरु लोगों की आमदनी बहुत होती है। होशियार होगा, उनसे कोई सीखेगा तो कहेंगे यह हमारा गुरु है, उसने हमको यह सिखाया है। यह सब है जिस्मानी जन्म लेने वाले। अभी तुम्हारे साथ कौन है? विचित्र बाप है ना, जिसकी अपनी कोई देह नहीं है। वह कहते हैं मेरा शरीर नहीं है, यह तुम्हारे इस दादा का शरीर है, है ना, जिस शरीर में बाबा ने प्रवेश किया है। बाबा क्या कहते हैं? मेरा शरीर नहीं है, यह दादा का शरीर है जिसने पूरे चौरासी जन्म लिए हैं। इनके बहुत जन्मों के अंत में मैं प्रवेश करता हूँ तुमको सुखधाम ले जाने। इसको गौमुख भी कहते हैं, है ना। ब्रह्मा बाबा के मुख को भक्ति मार्ग में क्या बोला गया? गौमुख, जिससे शिव बाबा ज्ञान देते हैं। गौमुख पर कितना दूर दूर से आते हैं, यहाँ भी गौमुख है। पहाड़ से पानी तो जरूर आएगा, कुएं में भी रोज रोज पानी पहाड़ से आता है, वह कभी बंद नहीं होता, पानी आता ही रहता है। कहाँ से भी नाला निकला तो उनको गंगा जल कह देंगे, वहां जाकर स्नान करते हैं। गंगा जल समझते हैं, लेकिन पतित से पावन इस पानी से थोड़े ही बनेंगे। बाप कहते हैं पतित पावन मैं हूं।
हे आत्माएं, मामे कम याद करो। पतित से पावन बनाने वाला सिर्फ एक है, वो है शिव बाबा। बाबा कहते मुझे याद करो तो पावन बनेंगे। देह सहित देह के सभी संबंध छोड़ अपने को आत्मा समझकर मुझे याद करो तो तुम्हारे जन्म जन्मांतर के पाप भस्म हो जाए। बाप तुमको जन्म जन्मांतर के पापों से छुड़ाते हैं, है ना। बाबा युक्ति बताते हैं, अब जो जितना करे। इस समय तो दुनिया में सभी पाप करते रहते हैं, कर्म भोग है ना। अगले जन्म में पाप किया है, तिरसठ जन्म का हिसाब किताब है। थोड़ी थोड़ी कला कम होती जाती है, जैसे चंद्रमा की कलाएं कम होती है ना। यह फिर बेहद का दिन रात है। अभी सारी दुनिया पर, उसमें भी खास भारत पर राहु की दशा बैठी हुई है। राहु का ग्रहण लगा हुआ है। अभी तुम बच्चे श्याम से सुंदर बन रहे हो, इसलिए श्री कृष्ण को भी श्याम सुंदर कहते हैं। सचमुच काला बना देते हैं। कामचिता पर चढ़े हैं तो निशानी दिखा दी है, परंतु मनुष्यों की कुछ बुद्धि चलती नहीं। एक सांवरा दूसरा गोरा कर देते हैं, है ना। कभी उसी का चित्र सांवरा और कभी गोरा कर देते हैं। बाबा कहते पता ही नहीं दुनिया में किसी को कि सांवरे का अर्थ क्या है और गोरे का अर्थ क्या है। अभी तुम गोरा बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो, है ना। आत्मा जब पावन होती है तो गोरे रूप में दिखाई जाती है और जब पतित बन जाती है तो काले रूप में दिखाई जाती है। सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करेंगे तब तो बनेंगे ना। इसमें तकलीफ की बात नहीं है। यह ज्ञान अभी तुम सुनते हो, फिर प्रायः लोप हो जाता है। भल गीता पढ़कर सुनाएंगे, परंतु यह ज्ञान तो सुना ना सकें। वह हुआ भक्ति मार्ग के लिए पुस्तक। भक्ति मार्ग के लिए ढेर सामग्री है, ढेर शास्त्र हैं। कोई क्या पढ़ते, कोई क्या करते। राम के मंदिर में भी जाते हैं, राम को भी काला कर दिया है। विचार करना चाहिए कि काला क्यों बनाते हैं। काली कलकत्ते वाली भी है। माँ माँ कह हैरान होते हैं। सबसे काली वह है और बहुत भयानक दिखाते हैं। उनको फिर माता कहते हैं। तुम्हारे ये ज्ञान बाण, ज्ञान कटारी आदि हैं, तो उन्होंने फिर हथियार दे दिए हैं। वास्तव में काली पर पहले मनुष्यों की बलि चढ़ाते थे, है ना। बाबा कहते एक टाइम ऐसा था कि काली माँ के ऊपर, है ना, मनुष्यों की बलि चढ़ती थी। अभी गवर्नमेंट ने बंद कर दिया है। आगे सिंध में देवी का मंदिर नहीं था। जब बम फटा तो एक ब्राह्मण बोला, काली ने हमें आवाज़ दिया है, हमारा मंदिर है नहीं, जल्दी बनाओ नहीं तो और भी बम फटेंगे। बस ढेर पैसे इकट्ठे हो गए, मंदिर बन गया। अभी देखो ढेर मंदिर है, कितनी जगह भटकते हैं। बाप तुमको इन सब बातों से छुड़ाने के लिए समझाते हैं, किसकी गिलानी नहीं करते, है ना। बाबा कहते मैं किसी की गिलानी नहीं करता हूँ, पर राइट बात तो समझाऊंगा ना, है ना। बाबा नहीं समझाए तो हमें कौन समझाए। बाप ड्रामा समझाते हैं, यह सृष्टि चक्र कैसे बना हुआ है, जो कुछ तुमने देखा वह फिर होगा, जो चीज़ नहीं है वह बनती है।
तुम समझ गए हो हमारा राज्य था, वह हमने गंवाया है। अब फिर बाप कहते हैं, बच्चे नर से नारायण बनना है तो पुरुषार्थ करो। भक्ति मार्ग में तुम बहुत कथाएं सुनते आए हो। अमर कथा सुनी, फिर कोई अमर बने? बाबा कहते कितनी बार अमर कथा सुनी पर अमर बने क्या? किसको ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला तीजरी की कथा सुन के? ये बाप बैठकर समझाते हैं, इन आंखों से कुछ भी इविल ना देखो, सिविल आंखों से देखो, क्रिमिनल से नहीं, है ना। किसी की देह नहीं देखना, किसी की कमी कमजोरियां नहीं देखनी है। इस पुरानी दुनिया को ना देखो, यह तो खलास हो जानी है। बाप कहते हैं मीठे मीठे बच्चों, हम तुमको राज्य देकर जाते हैं 21 जन्म के लिए। वहां और कोई राज्य होता नहीं, है ना। कोई ऐसा दूसरा राज्य नहीं है जो लड़ाइयां हों, दुख का नाम नहीं। तुम बड़े सुखी और धनवान होते हो। यहां तो मनुष्य कितना भूख मरते हैं, वहां तो सारे विश्व में तुम राज करते हो। कितनी थोड़ी जमीन चाहिए, छोटा बगीचा, फिर वृद्धि होते होते कलयुग अंत तक कितना बड़ा हो जाता है, है ना। कहाँ 9 लाख से ड्रामा की शुरुआत हुई और आज, है ना, कितनी आत्माएं हो गई हैं। तो बाबा कहते हैं और 5 विकारों की प्रवेशता के कारण वह कांटों का जंगल बन जाता है, है ना। फूलों का बगीचा क्या बन गया? कांटों का जंगल, रावण का राज हो गया। बाप कहते हैं काम महाशत्रु है, इनसे तुम आदि मध्य अंत दुख पाते हो। ज्ञान और भक्ति को भी अब तुमने समझा है। विनाश सामने खड़ा है, इसलिए अब जल्दी जल्दी पुरुषार्थ करना है, नहीं तो पाप भस्म नहीं होंगे। बाप की याद से ही पाप कटेंगे। पतित पावन एक बाप ही है। कल पहले जिन्होंने पुरुषार्थ किया है वह करके ही दिखाएंगे। ठंडे मत बनो, सिवाय एक बाप के और कोई को याद ना करो। सब दुख देने वाले हैं। बाबा कहते मेरे सिवाय इस समय सब तुमको दुख देने वाले हैं। जो सदा सुख देने वाला है उनको याद रखो। इसमें गफलत नहीं करनी है। याद नहीं करेंगे तो पावन कैसे बनेंगे? अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बात पिता बाप दादा को दिलवा जान शिकवा प्रेम से नमस्ते नमस्ते नमस्ते। Thank you Baba, love you Baba. धारणा के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, इन आंखों से इविल बुरा नहीं देखना है। बाप ने जो ज्ञान का तीसरा नेत्र दिया है उस सिविल नेत्र से ही देखना है। सतो प्रधान बनने का पूरा पुरुषार्थ करना है। दूसरा पॉइंट है, गृहस्थ व्यवहार को संभालते हुए प्यारी चीज बाप को याद करना है।
अवस्था ऐसी जमानी है जो अंतकाल में एक बाप के सिवाय दूसरा कुछ भी याद ना आए। आज बाबा ने वरदान दिया अपनी श्रेष्ठ वृत्ति द्वारा विश्व का वातावरण परिवर्तन करने वाले आधार मूर्त भाव। अपनी श्रेष्ठ वृत्ति द्वारा विश्व का वातावरण परिवर्तन करने वाले आधार मूर्त भाव। बाबा ने विस्तार में समझाया, आप बच्चे सिर्फ अपने जीवन के लिए आधार नहीं हो, लेकिन विश्व की सर्व आत्माओं के आधार मूर्त हो। आपकी श्रेष्ठ वृत्ति से विश्व का वातावरण परिवर्तन हो रहा है। आपकी पवित्र दृष्टि से विश्व की आत्माएं और प्रकृति दोनों पवित्र बन रही हैं। दृष्टि से सृष्टि बदल रही है। आपके श्रेष्ठ कर्मों से शिष्टाचारी दुनिया बन रही है। अभी जब आप इतनी बड़ी जिम्मेवारी के ताजधारी बनते हो, तब भविष्य में ताज तख्त मिलता है। स्लोगन है, सर्वशक्तिवान बाप को अपना साथी बना लो तो कोई भी विघ्न आपको रोक नहीं सकता, है ना। अगर हम चाहते हैं कि हमें कोई भी विघ्न परेशान ना कर सके तो उसके लिए सर्वशक्तिवान बाबा को अपना साथी बनाना होगा। तो ये है मीठे बाबा की आज की मीठी मीठी मुरली। ओम शांति।